खरगोन शहर के सुकपुरी शेत्र में एक पेंटर ने अपने ही घर में फासी लगा कर जीवन लिला समाप्त कर ली हाथसे के समय पतनी माई के गई हुई थी सुबो माता पिता ने बेटे को फंदे पर लटका देखा तो उनके होश उड़ गए मिली जानकरी इनुसार रोशन पिता दिलिप सीह मुझालदे ने अग्यात कारणों के चलते घर में पंखे पर लटक के फासी लगा ली पतनी मा के यहां गई हुई थी म्रतक के परीजनों ने बताये कि कुछ दिन पहले रोशन का एक्सिडेंट भी हुआ था उसकी एक बच्ची भी है और वो पैंटिंग का काम करता था पिता दिलिप सीह ने बताये कि रोशन रात को घर की कमरे में अकेला सोया था माता पिता नीचे सोय थे सुबह उसे जगाने गए तो वो लटका मिला सुचना पर पुलिस मौके पर पहुची और पंच नामा बना कर शोव पी-एम के लिए लाया गया जहां पी-एम कर परिजनों के सुपूर्द किया गया खरगौन से ब्यूरो की रिपोर्ट कि अगवाइब व्यादर कर खाएब बीचों गवाइब मांवाइब आपके आपके यह नटके हुए पापा मजदूरी करते हैं यह पेंटर है ठेके लेते हैं पूटा ही करते हैं एक लड़का भी है हाँ मैं उनकी सिस्टर चोटी बहन हूँ अकेले अकेले मतलब दो पति-पत्नी रहते उनकी पत्नी माई के गई हुए जोती कैसे क्या हुआ था हमारे को तो बजार बेजा था उसने बजार गए थे बजार से काने के लिए उसके लिए उसके बाद है तो थोड़ा तेंचन में था तो खाना वाना खाय के हम सो गए थे अजार शृक थे इसकी पत्नी तो आठ रोज तिले की जाल थी और है किए से अज़ता अधा पूर अज़त। आशब तो रादत को दो एक बजे है खाना भी मंगा था फ़िए हुआ हाउ खाना भी मंगाता है तो खाना था नहीं तुमने का खाना ही नहीं है तो सु गया था वापस उसके बाद अमारों को नील लगे उसमे इसा दागार इग बड़के पट्च इथे बच्चा है किए ऐक क्या नाम है दिलीप सिंग मुझाल दे हैं अपर लड़का था मेरा लड़का है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुलें